प्राणों से प्यारे विद्यार्थियों, साथियों, आज हम चर्चा करेंगे कौटिल्य की स्थानीय प्रशासन व्यवस्था। क्या? कौटिल्य की स्थानीय प्रशासन व्यवस्था। बेटा नोट करें, आज का हमारा जो टॉपिक होगा क्या होगा? कौटिल्य की स्थानीय प्रशासन व्यवस्था। देखेगा बेटा, कौटिल्य ने केंद्रीय प्रशासन के बारे में अपनी रचना अर्थशास्त्र में व्यापक रूप में वर्णन किया है। हुँ? अब चूंकि जो केंद्रीय प्रशासन है उसके द्वारा नगरों के प्रशासन और ग्रामों के प्रशासन का पूर्ण रूप में नियंत्रण नहीं किया जा सकता, इसलिए कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत नगरों के प्रशासन और ग्रामों के प्रशासन की भी चर्चा की है। मतलब यहाँ आधुनिक समय में जो जब हम लोक प्रशासन का अध्ययन करते हैं तो इसमें केंद्रीयकरण और विकेंद्रीकरण की बात आती है। विकेंद्रीकरण के अंतर्गत जो है शक्ति का बंटवारा किया जाता है, जबकि केंद्रीकरण के अंतर्गत शक्ति एक जगह होती है। तो यहाँ पर जो कौटिल्य संकेत कर रहे हैं ना बेटा, वो विकेंद्रीकरण की तरफ संकेत कर रहे हैं। ज़रा ध्यान दीजिएगा, किसकी तरफ संकेत कर रहे हैं? विकेंद्रीकरण की तरफ। इसलिए मैं कह रहा हूँ बेटा कि कौटिल्य वास्तविक रूप में देखा जाए तो एक व्यवहारिक राजशास्त्री हैं, एक यथार्थवादी राजनीतिक चिंतक हैं। क्या है? एक यथार्थवादी राजनीतिक चिंतक हैं। और इसी के साथ में एक बात और ध्यान रखना है, क्या? कि कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत, क्या आप कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत भले ही राजा राज्य के बारे में अपने विचार दिए हों, परराष्ट्र संबंधों के बारे में अपने विचार दिए हों, प्रशासन के बारे में अपने विचार दिए हों, बेटा यहाँ मूल बात एक ही आती है कि सभी जगह कौटिल्य ने दो तत्वों का समन्वय किया है। दो तत्वों का समन्वय का मतलब एक तरफ यथार्थवादी भी हैं ये, जबकि दूसरी तरफ आदर्शवादी भी हैं। अर्थात कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र में आदर्शवाद और यथार्थवाद, अर्थात कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र में तथ्य मूल्य, तथ्य मूल्य दोनों का समन्वय किया गया है। तो ये हमारे लिए गर्व की बात है कि पश्चिम के अंतर्गत आज भी विवाद बना हुआ है कि राजनीति को समझने के लिए तथ्यों को समझें या मूल्यों को समझें, मतलब राजनीति को समझने के लिए तथ्यों के आधार पर राजनीति को समझें या मूल्यों के आधार पर राजनीति को समझें। तो वहाँ पर अंत में जो है उत्तर व्यवहारवाद अस्तित्व में आता है। स्वयं डेविड ईस्टन जो कि कहते हैं कि भी अब हमें उत्तर व्यवहारवादी बनना ही पड़ेगा। उन्नीस सौ उनहत्तर के अंतर्गत राजनीति विज्ञान के सम्मेलन की अध्यक्षता करते हुए ये बात कहते हैं कि अब हमें उत्तर व्यवहार बनना ही पड़ेगा। मतलब उनका कहना था कि भाई हमें तथ्यों के साथ साथ मूल्यों के आधार पर भी राजनीति को समझना पड़ेगा। तो बेटा ये बात तो कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र में बहुत समय पहले लिख दी थी, तो इसलिए हम कह सकते हैं कि कौटिल्य हमारे अभिमान का कारण है। फिर से बोल रहा हूँ, कौटिल्य हमारे अभिमान का कारण है। चलिए अब हम क्रमबद्ध रूप में इसकी चर्चा करते हैं, क्या कौटिल्य के स्थानीय प्रशासन व्यवस्था के बारे में क्या विचार है। अब आपसे पूछने की भी कौटिल्य की स्थानीय प्रशासन व्यवस्था का उल्लेख कौटिल्य ने कहाँ किया है, तो आपका आंसर होगा इन्होंने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत इसका उल्लेख किया है। मैं एक बात ज़रूर कहूँगा बेटा आपको कि राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों को और विशेषकर जो विद्यार्थी स्नातकोत्तर स्तर के विद्यार्थी हैं, जो एमए कर रहे हैं, यूजीसी नेट की तैयारी कर रहे हैं, बेटा उनके लिए तो मैं ये कहूँगा बहुत ज़रूरी है। क्या ज़रूरी है? एक तरफ तो कौटिल्य की रचना अर्थशास्त्र आपके पास होनी चाहिए, दूसरी तरफ प्लेटो की रिपब्लिक, रिपब्लिक का हिंदी अर्थ होता है आदर्श नगर राज्य व्यवस्था। रिपब्लिक का मतलब आज आप जैसे जो रिपब्लिक डे मना देते हैं वो नहीं, रिपब्लिक का अर्थ है आदर्श नगर राज्य व्यवस्था। तो वास्तव में प्लेटो की रिपब्लिक और अरस्तु की पॉलिटिक्स, तो तीन किताबें तो मैं कहूँगा कि राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी के पास होनी ही चाहिए। तीन गौरवमयी ग्रंथ हैं सबसे महत्वपूर्ण, क्या? कौटिल्य का अर्थशास्त्र, प्लेटो की रिपब्लिक और अरस्तु की पॉलिटिक्स। ये तीनों ग्रंथ तो प्रत्येक राजनीति विज्ञान के विद्यार्थी के पास में होने ही चाहिए। अगर आप इनका गंभीरता से अध्ययन करेंगे तो आपको राजनीति विज्ञान समझने में कतई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है बेटा, चलिए अब स्थानीय प्रशासन व्यवस्था को हम समझें। इसके अंतर्गत केवल एक तरफ नगर प्रशासन की चर्चा की इन्होंने, दूसरी तरफ ग्राम प्रशासन की चर्चा की है। किसकी? एक तरफ नगर की और एक तरफ ग्राम प्रशासन की चर्चा की है। किसमें? अपने रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत। चलिए अब हम एक एक बात को लेते हैं। देखिएगा बेटा, कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत स्थानीय प्रशासन व्यवस्था को समझाते स्पष्ट रूप में कहा है क्या कि केंद्रीय प्रशासन अपनी प्रकृति में कार्यभार के कारण। अब देखिएगा आप प्रारंभ में क्या लिखा है मैंने यहाँ कि केंद्रीय प्रशासन अपनी प्रकृति में कार्यभार के कारण नगरों एवं ग्रामों की स्थानीय प्रशासनिक समस्याओं पर पर्याप्त ध्यान देने में असमर्थ होता है। मतलब जो केंद्रीय प्रशासन होता है उसकी प्रकृति और इसके साथ में उसका जो कार्यभार है वो इतना ज़्यादा होता है कि इसके आधार पर वह देखा जाए तो नगर और ग्रामों की स्थानीय प्रशासनिक समस्याओं पर पर्याप्त ध्यान देने में क्या होता है बेटा, असमर्थ होता है। अतः कौटिल्य ने स्थानीय प्रशासन व्यवस्था की आवश्यकता को स्वीकारा है। उन्होंने नगर एवं ग्रामों के संदर्भ में निम्न स्थानीय संस्थाओं का उल्लेख किया है। नोट करें आप। इसका मतलब ये है कि वास्तविक रूप में देखा जाए तो जो केंद्रीय प्रशासन होता है वो नगरों की और ग्रामों की प्रशासनिक समस्याओं को नहीं समझ सकता, इसलिए कौटिल्य ने अपनी रचना अर्थशास्त्र के अंतर्गत नगर के प्रशासन और ग्राम के प्रशासन का अलग से व्यापक रूप में वर्णन किया है। आप आधुनिक समय में देख सकते हैं, है ना, वास्तव में यदि देखा जाए तो आज भी वैसे खैर चलो कहीं केंद्रीकरण होता है, कहीं विकेंद्रीकरण होता है, कहीं एकात्मक व्यवस्था होती है, कहीं संघात्मक व्यवस्था होती है, वो तो देखो देश विशेष की परिस्थितियों के ऊपर निर्भर करता है, है ना। प्रत्येक देश की अपनी संस्कृति होती है, है ना, प्रत्येक देश की अपनी राजनीतिक संस्कृति होती है, पॉलिटिकल कल्चर होती है। पॉलिटिकल कल्चर क्या होती है, what do means by political culture, तो इसके ऊपर मैंने लेक्चर अपलोड कर दिया है, आप पॉलिटिकल थ्योरी प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। ठीक है बेटा, प्रत्येक देश की अपनी सामान्य संस्कृति होती है, प्रत्येक देश की अपनी राजनीतिक संस्कृति होती है, उसके अकॉर्डिंग उसके अकॉर्डिंग ही वहाँ की जो राजव्यवस्था होती है, पॉलिटिकल सिस्टम होती है, वहाँ के मतलब जो राजनीतिक संस्कृति है उसके अनुरूप ही। ठीक है बेटा, चलिए अब हम दोनों की चर्चा करते हैं। सबसे पहले नोट करें आप बेटा, पुर या नगर का प्रशासन, मतलब इन्होंने जो है नगर प्रशासन के बारे में क्या कहा है भाई, एक तरफ नगर प्रशासन, दूसरी तरफ ग्राम प्रशासन, इन दो के बारे में इन्होंने स्पष्ट रूप में लिखा है अपनी रचना अर्थशास्त्र में। अब इसके अंतर्गत आप ध्यान दें बेटा, सबसे पहले इधर आप देखिएगा कि कौटिल्य ने पुर अथवा नगर का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है, अभी आपसे कमेंट में पूछा जा सकता है, पुर अथवा नगर का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है वो क्या होता है, नागरिक या नगराध्यक्ष। नोट करेंगे, नागरिक या नगराध्यक्ष, नगर का जो अध्यक्ष होता है। ठीक है, तो नोट करें। अब आपसे एग्जाम पूछ लिया जाए कि भाई कौटिल्य ने नगर के सर्वोच्च अधिकारी को निम्न में से क्या नाम दिया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, नागरिक या नगराध्यक्ष। ठीक है, जो नगर में शांति व्यवस्था की देखभाल करता है। तो आज भी आप देख सकते हैं, हैं जैसे नगर पालिका का अध्यक्ष होता है, हैं नगर पालिका अध्यक्ष चेयरमैन, तो आप देखिएगा कौटिल्य कितने आधुनिक हैं। अब आगे बढ़ेंगे और समस्त राजकीय प्रशासनिक कार्यों का प्रबंध करता है, जो मैनेजमेंट करता है वो कौन करता है, ये जो नगराध्यक्ष है वही करता है। और इसके बाद में अच्छा, जो सर्वोच्च अधिकारी वो तो क्या हो गया, नागरिक या नगराध्यक्ष। ठीक है, नोट करेंगे। अब उसके अधीन, उसके अधीन किसके अधीन, जो ये नगराध्यक्ष होता है, अब इसके अधीन कौन होगा, उसके अधीन प्रदेष्टा नामक अधिकारी होता है, जो नगर में नियुक्त सभी राज कर्मचारियों के आचरण पर नजर रखता है। अब कितनी महत्वपूर्ण बात है बेटा, देखो सर्वोच्च अधिकारी तो कौन हो गया, नगराध्यक्ष, नगर का अध्यक्ष, और उसके अधीन कौन हो गया, नोट करेंगे प्रदेष्टा। क्या, प्रदेष्टा नाम का अधिकारी होता है जो नगर में नियुक्त सभी राज कर्मचारियों का आचरण पर निगरानी, मतलब नगर में नियुक्त जितने भी राज कर्मचारी होती हैं उन सब के ऊपर जो है, उन सब के आचरण के ऊपर जो नज़र रखेगा वो कौन रखेगा बेटा, प्रदेष्टा। इसका मतलब सबसे शिखर पर, सर्वोच्च पर कौन हो गया, जब हम नगर प्रशासन का अध्ययन करेंगे तो सबसे सर्वोच्च अधिकारी कौन हो गया, नगराध्यक्ष या नागरिक। अब नगराध्यक्ष के नीचे कौन आ गया बेटा, प्रदेष्टा। और प्रदेष्टा का काम क्या होगा कि सारे राज कर्मचारियों के आचरण के ऊपर ये निगरानी रखेगा, नज़र रखेगा। दो हो गए, पहला नगराध्यक्ष, उसके बाद में उसके नीचे कौन आ जाता है, प्रदेष्टा। दो हो गए। चलिए, और इसके बाद में भ्रष्ट कर्मचारियों को दंडित करता है। ठीक है, अब इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। कौटिल्य ने प्रशासनिक दृष्टि से नगर को वार्डों में बांटा है, भागों में बांटा है। तो बेटा आज भी आप देखिएगा <laughs> आज भी जो है नगर में भी आप देखेंगे, हैं, ग्रामों में आप देखेंगे कि वास्तविक रूप में जो है वार्डों को जो है मतलब वार्डों के अंतर्गत उसको विभाजित किया जाता है। और प्रत्येक वार्ड के प्रमुख अधिकारी को, प्रत्येक वार्ड के प्रमुख अधिकारी को स्थानिक का है। अब वार्ड का जो प्रमुख अधिकारी होगा क्या होगा बेटा, वो स्थानिक। तो इसका मतलब सबसे ऊपर कौन हो गया, ध्यान दे जरा, नगराध्यक्ष, फिर उससे नीचे मैंने आपको बता दिया है प्रदेष्टा, और उसके बाद उसके नीचे कौन आएगा, स्थानिक, ठीक है। और स्थानिक के अधीन गोप नामक अनेक छोटे कर्मचारी होते हैं। अब स्थानिक के अधीन गोप नाम के छोटे जो कर्मचारी होते हैं वो होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से देखा जाए तो यहाँ हम कह सकते हैं कि वास्तविक रूप में जो नगर का प्रशासन है इसको आप इन चार जो है कर्मचारियों के आधार पर समझ सकते हैं। सबसे ऊपर नगर का अध्यक्ष, फिर प्रदेष्टा, नोट करें सबसे ऊपर कौन हो गया, नगराध्यक्ष, फिर कौन हो गया, प्रदेष्टा, कौन हो गया, प्रदेष्टा। और उसके बाद में जो है प्रदेष्टा से थोड़ा सा नीचे हम आते हैं तो कौन होगा, स्थानिक, और उससे नीचे कौन आएगा, गोप आएगा। तो चार हो गए ना, नंबर एक नगराध्यक्ष, नंबर दो प्रदेष्टा, नंबर तीन स्थानिक, नंबर चार गोप, ठीक है बेटा। और प्रत्येक गोप, प्रत्येक गोप बीस कुटुंबों के बारे में प्रशासनिक दृष्टि से आवश्यक सामग्री या आवश्यक समस्त जानकारी एकत्रित करता है और उसका लिखित विवरण मतलब रजिस्टर, लिखित विवरण रजिस्टर, रजिस्टर रखता है, जिससे कि अपराधी किस्म के परिवारों एवं उनके मिलने जुलने वालों पर नज़र रखी जा सके, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कौटिल्य है इन्होंने नगर का प्रशासन किस तरीके से होगा इसके बारे में अपनी रचना अर्थशास्त्र में स्पष्ट कर दिया है। तो यहाँ पर जो मूल बात समझने की वो यही है कि यहाँ पर जो है ये चार अधिकारी हो गए, सबसे ऊपर नगराध्यक्ष, फिर प्रदेष्टा, फिर स्थानिक और फिर गोप। बाकी ये सारी बातें मैंने नोट कर दी, आप नोट कर सकते हैं। तो ये नगर का प्रशासन हो गया, ठीक है बेटा। आगे बढ़े, यस। इसके बाद में कौटिल्य ने नगर के प्रशासन के साथ ही साथ ग्राम प्रशासन की भी चर्चा की है, ठीक है बेटा। किसकी चर्चा की है, ग्राम प्रशासन की भी चर्चा की है। किसकी चर्चा की है, ग्राम प्रशासन की भी जो है चर्चा की है। चलिए ग्राम प्रशासन, अब देखें बेटा, कौटिल्य ने वास्तविक रूप में देखा जाए तो ग्राम प्रशासन के अंतर्गत भी इसको चार भागों में ही विभाजित किया है। जैसे सौ गांव पर, हम्म, उसके बाद में क्रम से आठ सौ गांव तक अधिकारियों की व्यवस्था की गई है। कैसे की गई है, ध्यान दें। सबसे पहले तो आपको यहाँ नोट करना है, कौटिल्य ने सामान्य प्रशासन, राजस्व एवं न्याय प्रबंध की दृष्टि से ग्रामीण प्रशासन के विभिन्न इकाइयों का विभिन्न इकाइयों का उल्लेख किया है। ग्रामीण प्रशासन की सबसे छोटी इकाई ग्राम है, नोट करेंगे। अब आपसे पूछ लिया जाए कि भी कौटिल्य ने ग्रामीण प्रशासन की सबसे छोटी इकाई किसको माना है, तो बेटा आपका आंसर होगा ग्राम, है ना। और अर्थशास्त्र में जनपद निवेश के प्रसंग में कौटिल्य ने बताया है कि जिसमें किसान एवं शूद्र की संख्या अधिक हो, ऐसे कम से कम सौ और अधिक से अधिक पाँच सौ घरों वाला एक ग्राम बसाया जाए। ऐसे एक सौ ग्रामों के बीच स्थानीय, अब ध्यान दें, सौ ग्रामों के बीच में स्थानीय, दो सौ ग्रामों के बीच में खारोटिक खारोटिक और चार सौ ग्रामों के बीच में द्रोणमुख और आठ सौ ग्रामों के बीच में संग्रहण नाम के विशेष स्थानों की या स्थानों की स्थापना की जानी चाहिए। और इस प्रकार ग्राम प्रशासन में इन्होंने निम्न से उच्च स्तर की स्थानीय प्रशासनिक संस्थाएं, अब देखिएगा यहाँ निम्न से उच्च, कहाँ निम्न से उच्च, अब निम्न से उच्च की बात की जा रही थी, इसका मतलब यहाँ पद सोपान का उल्लेख है कौटिल्य ने भी अपनी रचना अर्थशास्त्र में किया। भले ही इन्होंने स्पष्ट रूप में पद सोपान के बारे में नहीं लिखा है, लेकिन चूंकि जब हम आधुनिक समय में लोक प्रशासन का अध्ययन करते हैं, उच्चतर लोक प्रशासन का अध्ययन करते हैं, तो वहाँ पद सोपान का जब हम अध्ययन करते हैं, हायरार्की सिस्टम का जब हम अध्ययन करते हैं, पद सोपान व्यवस्था का जब हम अध्ययन करते हैं, तो उसके अंतर्गत पदों का एक क्रम होता है। तो यहाँ पर कौटिल्य भी बात बता रहे हैं। हम्म? संस्थाएं क्रमशः ग्राम, स्थानीय, खारोटिक, नोट करें, द्रोणमुख तथा संग्रहण है। क्या क्या? ग्राम, स्थानीय, खारोटिक, द्रोणमुख तथा संग्रहण है। तो इनको आप नोट करेंगे, ये एग्जाम में किसी भी रूप में पूछा जा सकता है। अब देखिएगा बेटा, इसके अंतर्गत जब हम स्पष्ट समझना चाहें तो इस विवरण से स्पष्ट है कि कौटिल्य ने ग्रामीण प्रशासन की विभिन्न इकाइयों की ओर संकेत तो किया है, किंतु उनके कार्यों एवं पदाधिकारियों पर स्पष्ट रूप में प्रकाश नहीं डाला है, ये भी आपको ध्यान रखा है। उन्होंने इन इकाइयों के आपसी संबंध को भी स्पष्ट नहीं किया है। अतः कौटिल्य की तुलना में मनु का ग्रामीण प्रशासन संबंधी विवरण अधिक व्यवस्थित एवं विस्तृत है। इसका मतलब ये होगा कि कौटिल्य की तुलना में मनु का जो ग्रामीण प्रशासन संबंधी विवरण है, उल्लेख है, वो डेफिनेटली हम कह सकते हैं कौटिल्य की तुलना में बड़ा व्यापक है। आप देख सकते हैं मैंने लेक्चर अपलोड कर दिया है। तो बेटा ये हो गया जो है आपका कौटिल्य का कौटिल्य का स्थानीय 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 प्रशासन स्थानीय प्रशासन व्यवस्था। इसको हमने दो भागों में विभाजित कर दिया है। पहला क्या हो गया? पुर या नगर का प्रशासन और दूसरा ग्राम का प्रशासन। फिर से दोहरा रहा हूँ, पूरी या नगर प्रशासन में चार अधिकारी हो गए, पहला नगराध्यक्ष, उसके नीचे प्रदेष्टा, उसके नीचे स्थानिक और उसके नीचे गोप, चार हो गए ना बेटा। और ग्राम प्रशासन का अध्ययन करते हैं तो इसके अंतर्गत जो स्थानीय संस्थाएं हैं वो क्रम से होंगी ग्राम, स्थानीय, खारोटिक, द्रोणमुख तथा संग्रहण। अब इसमें ग्रामों की बात आती है, आपसे पूछा जा सकता है कि 100 ग्रामों के बीच में स्थानीय, 200 ग्रामों के बीच में खारोटिक, 400 ग्रामों के बीच में द्रोणमुख तथा 800 ग्रामों के बीच में संग्रहण नाम के विशेष स्थानों की स्थापना की जानी चाहिए। क्या क्या? स्थानीय, खारोटिक, द्रोणमुख तथा संग्रहण। और ग्रामीण प्रशासन की जो सबसे छोटी इकाई होगी क्या होगा बेटा? वो ग्राम होगा। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अब आपसे किसी भी रूप में प्रश्न पूछा जाए तो मुझे विश्वास है आपका जो है आंसर गलत नहीं हो सकता। तो आप निष्कर्ष रूप में क्या लिखेंगे? निष्कर्ष रूप में ये नोट करेंगे, आप लिखिएगा निष्कर्ष में, संक्षेप में, सार रूप में, है ना, क्या लिखेंगे कि कौटिल्य ने अपनी स्थानीय प्रशासन व्यवस्था को, नोट करें, स्थानीय प्रशासन व्यवस्था को दो भागों में विभाजित किया है, नगर प्रशासन, ग्राम प्रशासन। नगर प्रशासन के अंतर्गत चार अधिकारी हो गए, सबसे ऊपर सर्वोच्च शिखर पर कौन हो गया? नगराध्यक्ष, उसके नीचे प्रदेष्टा, उसके नीचे जैसा कि मैंने आपको बता दिया है स्थानिक, स्थानिक और उसके नीचे गोप हो गया। और इसके बाद में ग्राम प्रशासन की बात की, दूसरा भाग क्या है? ग्राम प्रशासन। ग्राम प्रशासन के अंतर्गत ग्राम के आधार पर, ग्राम की संख्या के आधार पर बात की है। सबसे जो छोटी इकाई है ग्राम प्रशासन क्या है? वो ग्राम है। फिर उसके बाद में उससे ऊपर बढ़ते हैं तो स्थानीय, हम्म, सौ गाँव के ऊपर, उससे ऊपर बढ़ते हैं तो हम खारोटिक है, ठीक है, ये क्या है? कम से कम 200 ग्राम, ठीक है, 200। और इसके बाद में जो है 400 ग्रामों के बीच में क्या होगा? द्रोणमुख, और 800 ग्रामों के बीच में क्या होगा? संग्रहण नाम का जो है विशेष अधिकारी होगा, ठीक है। तो ये आप चार नोट करेंगे, स्थानीय, खारोटिक, द्रोणमुख तथा संग्रहण। एक प्रकार से चार चार रूपों में इन्होंने इसको विभाजित किया। बाकी जो है ग्राम प्रशासन में जो स्थानीय प्रशासन की सबसे छोटी इकाई या संस्था है वो क्या है? ग्राम है, ठीक है। ग्राम से ऊपर स्थानीय, फिर खारोटिक, द्रोणमुख तथा संग्रहण। अब आपसे एग्जाम पूछा जा सकता है कि भाई कौटिल्य ने 800 ग्रामों के बीच में जो है किसकी स्थापना की बात की है, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, मतलब 800 ग्राम की बात की जाए तो संग्रहण होगा। और आज पूछा जाए कि 100 ग्रामों के बीच में जो है किसकी स्थापना की जाती है, तो आप कहेंगे स्थानीय की। तो इस तरीके से क्रम से आप ध्यान रखेंगे। एक बार फिर से दोहरा रहा हूँ, 100 ग्रामों के बीच में स्थानीय, 200 ग्रामों के बीच में खारोटिक, 400 ग्रामों के बीच में द्रोणमुख तथा 800 ग्रामों के बीच में संग्रहण नाम के विशेष स्थानों की स्थापना की जानी चाहिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो है कौटिल्य का स्थानीय स्थानीय प्रशासन व्यवस्था, ठीक है। मुझे पूरा विश्वास है आप इसको जो है अच्छे से समझ गए होंगे बेटा। Yes, okay, thank you very much, thank you very much.